नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GRENONEWS में। मैं जानकारी दे दूं, किसानों के, अ, सरकार के खिलाफ नाराजगी के बाद, प्रदर्शन के बाद आज देश भर के चिकित्सक जो एलोपैथिक चिकित्सक हैं वो नाराज हो गए हैं और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने घोषणा की है कि आज सारे ओपीडी बंद की जाए। हालांकि इमरजेंसी सेवाएं इसमें जारी रहेंगी। ग्रेटर नोएडा में क्या हालात हैं और ग्रेटर नोएडा के इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के जो ब्रांच है उसके अध्यक्ष doctor प्रदीप सिंह भी हमारे साथ हैं, तो उनसे बात करते हैं और जानते हैं ऐसी क्या वजह रही उन्हें विरोध प्रदर्शन के लिए उतरना पड़ा। doctor प्रदीप, आपका स्वागत है GRENONEWS में। तो क्या वजह रही आप लोग जो है सरकार से नाराज हो गए हैं?
सरकार से नाराज़गी का कारण ये है कि सरकार ने एक ऑर्डर के द्वारा सभी आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को देश में सर्जरी के लिए परमिशन दे दी है। अभी तक तो ये लोग केवल दवाई देते थे, एलोपैथिक दवाइयों को यूज करते थे, किंतु अब सरकार ने उनको ऑपरेशंस के लिए भी अलाउड कर दिया है। अब पब्लिक ही समझ सकती है कि ये लोग जब इनको ट्रेनिंग ही नहीं मिली है, इनके यहाँ कुछ होता ही नहीं है ऑपरेशन का काम, तो ऑपरेशन कैसे प-, करेंगे। मरीजों की जान को इतनी सस्ती नहीं है कि कोई भी अपना ऑपरेशन इन लोगों से कराने लगेगा। आज तक तो हिंदुस्तान में कभी ऑपरेशन आयुर्वेदिक डॉक्टर्स ने किए नहीं हैं। उसी के विरोध में हमारी आज सुबह 11 तारीख को सुबह 6 बजे से लेके शाम 6 बजे तक सभी ओपीडी सर्विसेज बंद रहेंगी। किंतु देश को महामारी की स्थिति में देखते हुए कोरोना के पेशेंटों का इलाज और इमरजेंसी सर्विसेज शाम तक चलती रहेंगी, उसमें कोई बाधा नहीं होगी। हमारे सभी चिकित्सक ग्रेटर नोएडा, नोएडा, दादरी में आज, अ, काम नहीं करेंगे। सबकी क्लिनिक और अस्पताल में ओपीडी बंद है।
अ, ये भी बहुत लोग कहा जा रहा है कि कुछ प्रोफेशनल ये कंपटीशन बढ़ेगा, ये वजह है कि आईएमए विरोध कर रहा है एलोपैथिक चिकित्सक को, कहीं ना कहीं ये प्रोफेशनल जो ये होता है कंपटीशन, उसमें उनको सामना करना पड़ेगा।
नहीं, कंपटीशन का तो कोई ऐसा खुद ही समझ सकते हैं कि जिनको पढ़ाया नहीं जाएगा, जिनकी ट्रेनिंग नहीं होगी, कर क्या पाएंगे। वो तो सिर्फ केसेस को ख़राब करेंगे। केसेस को ख़राब करके ये दुख-, ज़रूर दिक्कत होगी कि एलोपैथिक सर्जन्स के पास जब पेशेंट आएंगे वो कॉम्प्लिकेटेड होकर आएंगे, जिससे कि और ज़्यादा दिक्कतें खड़ी होंगी, समाज में भी गलत संदेश जाएगा।
कोई पैथी का नाम भी आप दे रहे थे इसको, जो
इसको हम, हम लोगों ने मिक्सोपैथी दिया है, क्योंकि सारी पैथीज को मिक्स कर दिया है, क्योंकि हर एक पैथी का अलग एडवांटेज है, किंतु सर्जरी तो आज तक लिखी ही नहीं इन लोग आयुर्वेदिक डॉक्टर्स ने, तो कहाँ से इसको स्टार्ट कर दिया गवर्नमेंट ने।
तो आप थे doctor प्रदीप सिंह जो आईएमए ग्रेटर नोएडा के अध्यक्ष हैं और इन्होंने खास चिंता व्यक्त की है जिस तरह से सरकार ने आयुर्वेदिक, यूनानी और अन्य चिकित्सा पद्धति है एलोपैथी के अलावा उसे अनुमति दी है, अ, ऑपरेशन की, शल्य चिकित्सा की, तो वो कहीं ना कहीं doctor प्रदीप चिंता जाहिर कर रहे हैं कि इससे जो है क्वालिटी ख़राब होगी और मरीजों को न्याय नहीं मिल पाएगा। और इसका नाम भी इन्होंने मिक्सोपैथी दिया है, जो कि खतरनाक है। Rohit Priyadarshan, GRENONEWS।